हेलो हाय नमस्कार, आप सभी को दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज हम अपने चैनल पर रिव्यू कर रहे हैं और पूरी जानकारी दे रहे हैं aricef O 200 tablet के बारे में। आज आपको इसके बारे में पूरी जानकारी मिलेगी कि ये किस बीमारी में काम आती है, किस तरह इसको खाना है, इसके डोजेज़ क्या हैं, इसके साइड इफ़ेक्ट क्या है और इसकी एमआरपी क्या है। तो इस टैबलेट में कितना है दम, क्या है कम, सब बताएंगे हम। स्वागत है आपका हमारे चैनल reviews adda में। मैं हूँ सोनू राघव। जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे ही कॉन्टेंट आपके लिए लेकर आते रहते हैं। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इस टैबलेट के बारे में बहुत ही महत्वपूर्ण और ज़रूरी जानकारी मैं आपको दे देता हूं कि जब भी आप इस टैबलेट को खाना शुरू करें तो उससे पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें। और जिनको लीवर की समस्या है, कोई प्रॉब्लम है या लीवर की कोई दवाई चल रही है, वो लोग इसको अपने आप खरीद कर ना खाएं और गर्भवती महिलाएं भी इसका सेवन ना करें। अब जान लेते हैं इस टैबलेट के साल्ट कंटेंट के बारे में। तो इस टैबलेट में सेफेक्सिम 200 mg होता है। ये एक एंटीबायोटिक टैबलेट है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन के लिए इसको हम इस्तेमाल करते हैं, डॉक्टर हमें इसे देते हैं। तो इसे हम, इससे हमें क्या फ़ायदे होते हैं, इसको हम किस बीमारी में यूज़ करते हैं, इसको मैं बता देता हूँ। सर्दी खांसी में इसको यूज़ करते हैं, गले में टॉन्सिल हो जाते हैं उसमें यूज़ करते हैं, पेशाब में जलन हो जाए या पेशाब में इन्फेक्शन हो जाए उसमें हम इसको यूज़ करते हैं, स्किन इन्फेक्शन में हम इसको यूज़ करते हैं, टाइफाइड और निमोनिया में भी हम इसको यूज़ करते हैं, फेफड़ों में इन्फेक्शन हो जाए उसमें भी ये काम आती है, और आँख नाक का संक्रमण हो जाता है उसमें भी इसको यूज़ करते हैं, और श्वास नली का संक्रमण जो हो जाता है उसमें भी इसको हम यूज़ करते हैं। अब जान लेते हैं इस टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। अगर आपको इस टैबलेट के खाने के बाद जी मिचलाता है या पेट में दर्द होता है या आपके सर दर्द होता है या उल्टी हो जाती है या आपका पेट ख़राब हो जाता है, लूज़ मोशन या दस्त हो जाते हैं, ऐसी कोई भी प्रॉब्लम होती है तो इसको खाना तुरंत बंद कर दें और अपने डॉक्टर को बताएं, उसके बाद ही इसको इस्तेमाल करें। अब जान लेते हैं इसके डोजेज़ के बारे में। तो इसके डोज जो डॉक्टर बताएं, जो, जो डॉक्टर आपको ये दवाई दे रहे हैं, जो वो बताएं उसी हिसाब से आपको इसके डोजेज़ लेने हैं, अपने मन से बिल्कुल भी इसके डोज नहीं लेने हैं। तो इस टैबलेट के बारे में मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि हम अपने चैनल पर सभी तरीके की दवाइयों का रिव्यू करते रहते हैं और अच्छी अच्छी जानकारी देते रहते हैं। Thank you so much.